Chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने हाल ही में यूनियन लॉ मिनिस्ट्री को लेटर लिखकर जस्टिस संजीव खन्ना का नाम अपने सक्सेसर के रूप में रिकमेंड किया है। जब सरकार से अप्रूवल मिलेगा, तब जस्टिस खन्ना भारत के इक्यानवे चीफ जस्टिस होंगे। उनका टेन्योर छह महीने का होगा और वे 13 मई 2025 को रिटायर होंगे। CJI chandrachud साहब 10 नवंबर को रिटायर होने वाले हैं और कन्वेंशन के अनुसार सरकार ने उनसे अगले CJI के लिए रिकमेंडेशन मांगी थी, जिसके बाद जस्टिस खन्ना का नाम प्रपोज किया गया है। अब जानते हैं जस्टिस संजीव खन्ना साहब के बारे में। जस्टिस खन्ना साहब का जन्म 14 मई 1960 को हुआ और 1983 में उन्होंने बार काउंसिल ऑफ दिल्ली के साथ एक एडवोकेट के रूप में एनरोलमेंट किया। उन्होंने शुरुआत में तीस हजारी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में प्रैक्टिस की, फिर दिल्ली हाई कोर्ट और अलग-अलग ट्रिब्यूनल्स में कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, टैक्सेशन, आर्बिट्रेशन और कई अन्य क्षेत्रों में काम किया। वे लंबे समय तक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए सीनियर स्टैंडिंग काउंसिल रहे और 2004 में दिल्ली गवर्नमेंट के लिए स्टैंडिंग काउंसिल बने। 2005 में उन्हें दिल्ली हाईकोर्ट में एडिशनल जज के रूप में एलिवेट किया गया और 2006 में वे परमानेंट जज बने। फिर 18 जनवरी 2019 को उन्हें सुप्रीम कोर्ट में जज के रूप में एलिवेट किया गया। उन्होंने 2023 में supreme court legal services committee के चेयरमैन के रूप में भी कार्य किया और अभी वो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के। जस्टिस खन्ना साहब 13 मई 2025 को रिटायर होंगे। धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार।